आपका स्वागत है में प्रियाम आपके साथ साल 2009 में रिलीस हुई फिल्म 3 इडियट्स में आमिर खान, आर माधवन और शर्मन जोशी ने साथ में काम किया था इंजिनिरिंग स्टुडेंट्स की लाइफ पर बेस्ट इस फिल्म के कई सीन में तीनों एक्टर्स को नशे में दिखाया गया एक्टर माधवन ने हाली में दिये एक इंटर्वियू में इसी में से एक सीन का जिक्र किया माधवन ने बताया कि फिल्म के एक सीन के दोरान आमीर का आइडिया था कि ड्रंक सीन में एक्टर्स को ड्रंक होने की एक्टिंग नहीं करनी चाहिए बलकि वाकई में ड्रंक करके नॉर्मल रहने की एक्टिंग करनी चाहिए माधवन ने आगे कहा आमेर के इस आइडिया पर काम करते वे हमने सीन शूट होने के एक घंटे पहले ही ड्रिंग करना शुरू कर दिया था हलकि वो शॉट टेक्निकल इशूज के चलते दो से तीन घंटे बाद शुरू हुआ और हम तब तक ड्रिंग करते रहे इसके बाद जब शॉट देने का वक्त आया तब मुझे और बाकी एक्टर्स को लगा कि हम नौर्मल है पर हम एक शॉट देने में कई घंटों का वक्त ले रहे थे साल 2009 में रिलीज हुई फिल्म त्री इडियर्स ने 400 करोड रुपे का ग्रॉस कलेक्शन किया था ये उस साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी